हेलो स्टुडेंट वैलकम टू आर्सी आई केमेस्ट्री ओनलाइन क्लासेज तो स्टुडेंट इससे पहले हमने दो तीन टोपिक डिसकर्स कर चुए हैं निमेरिकल कुश्यन सोल कर चुए हैं आज हम जो टोपिक नमर पढ़ रहे हैं टोपिक नमर जो फोर है वह हमारा है दूसरा नाम जो होगा इसको बोलेंगे रेट लो ठीक है स्टुडेंट तो अकोडिंग टू ता लो ओफ मास एक्शन या पर बोलें अकोडिंग टू रेट लो एट एक कॉंस्टेंट टेंप्रेचर क्या दिया आपको एट एक कॉंस्टेंट टेंप्रेचर है दा रेट ओफ reaction is proportional to the reactant of active mass या reactant of molar concentration कैसे आपके reaction दी जा रही है alpha A beta B convert हो रहा है product में तो यहाँ पर हम इसको apply करना है तो हम apply करेंगे R is directly A की power alpha B की power A beta student यहाँ पर यह बोला गया कि rate जो होगी reactant की concentration की क्या होगी directly proportional होगी तो यहाँ पर जो यह A है reactant यह B क्या है reactant है और यह इनके molar coefficient हो जाएंगे जो यहाँ पर कहाँ चले जाएंगे power में चले जाएंगे मलब A की concentration की power alpha B की concentration की power क्या हो जाएगा बीटा अब जैसे इस proportional को हम यहाँ से हटाते हैं तो यहाँ पर एक नियतांक आता है constant आता है उसको बोलेंगे K A की power alpha B की power बीटा यह आपके पास में आ जाएगा यह तो हो जाएगा आपके पास में rate यह हो जाएगा आपके पास में rate constant ठीक है इस्टेंट अब बात करते हैं कि अगर आपके पास में A की If A की concentration और B की concentration एक दूसरे की equal हो जाएगा हम इनको क्या मान लें unit मान लें unit का मतलब कितना हो जाएगा one मान लें तो आपके पास में यहाँ पर क्या आएगा निकल के देखना R is equal to K और अब यह जो K होगा इसको हम rate constant नप बोल कर क्या बोलेंगे specific rate constant क्या बोलेंगे specific rate constant ठीक है श्टेंट अब बात करते हैं यह तो हमारा topic हो गया topic number 5 के हम बात करते हैं इसी chapter में हम आगे चलते हैं तो हमारे पास में जो topic 4 है वो दिया गया है unit के बारे में unit की rate की unit क्या होगी rate constant की unit क्या होगी unit of rate and rate constant सबसे पहले हम rate की बात करते हैं rate जो होती है उसको हम represent करते हैं r से और rate constant को हम represent करते हैं k से तो आर जो होती है आर को हम जब define करते हैं तो आर को define करते हैं the change in concentration of reactant in product in a unit time ठीक है तो आर जो हो जाएगा हमारे पास में हो जाएगा plus minus itnaus dell C upon devil T यह हमारे पास में हो जाएगी concentration और 10 концonlarını जो होती है concentration जो होती है यह होती है कि मौल पर volume जो होंगे जहने हैं volume को ले जेंगेmie V मौल की unit रह जाएगी मौल और वोलिम की हो जाएगा पास में लेटर तो इसको हम यहा oxygen in mole liter inverse तो concentration की unit क्या होगी हमारे पास में ये तो हमारे पास में होगी concentration की unit mole liter inverse हो जाएगा आपके पास में आप देखो यहाँ पर ये तो है आपके पास में concentration और ये क्या दिये आपको time तो concentration की unit क्या हो जाएगा आपके पास में mole liter inverse और time जो होगा आपका आसमे minutes में हो सकता है, seconds में हो सकता है, hours में हो सकता है, जो आपको numerical में दे questions में दे उसके according, हम यहाँ पर कहलेंगे time लेंगे, तो unit क्या जाएगी हमारे पास में, जो rate की unit आएगी, वो आजाएगी, mole, liter, inverse, time, inverse, ठीक है student? अब जा हम unit निकाल रहे हैं, वो unit निकालेंगे rate low की, तो rate low की अगर unit हम निकालते हैं, तो according to rate low, according to rate low, अगर rate low की according हम बात करें, तो क्या बोलना था rate low की R is directly proportional to reactant concentration, तो reactant की concentration क्या होगी? A, क्या हो जाएगी? B, A की power alpha, B की power beta, ठीक है student? अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, कि R जो होती है, R को हम बोलेंगे rate, हमें यहाँ पर K की value निकालनी है, K की unit निकालते हैं, तो student देखना, K हो जाएगा, R upon A की power alpha, B की power beta, ठीक है? इसको आगे लेके चलते हैं, R जो होता है, rate जो होता है हमारे पास में, rate की जो unit होगी, वो क्या होगी? rate की unit हम निकाल चुके हैं यहाँ से, तो rate की जो unit होगी हम यहाँ पर put कर देंगे, क्या होगी हमारे पास में, mole, liter inverse, time inverse, ठीक है? नीचेक सैड में क्या दिया हुआ है, A की concentration होगी, B की concentration, तो A जो होगा, concentration जो होगी, concentration की unit क्या होगी, student हमारे पास में, यह दीगे, यहाँ से put कर देंगे, क्या हैगी, mole, liter inverse की power, alpha, और mole, liter inverse की power है, बीटा, ठीक है? मैं तमें आप पढ़ते हो, कि जब base क्या होते हैं, same होते हैं, देखो, यह base और यह base दोनों आपस में क्या हैं, same, तो इनकी power जो होगी, आपस में क्या होगी, sum हो जाएंगी, add हो जाएंगी, तो हम बोलेंगे, यहाँ पर है, alpha प्लस बीटा, हमको हम माल लेंगे n, और n को बोलते हैं, order of a reaction, order of a reaction, ठीक है, student, कि यह जो reaction होगी, zero order की होगी, first order की होगी, second order की होगी, तो यहाँ से हम लेते हैं, चलो, mole, little inverse, time inverse, अपन क्या लेंगे, mole, little inverse, alpha प्लस में, बीटा, और alpha बीटा, हम क्या लेंगे हैं, student, यहाँ से n ले सकते हैं, तो mole, little inverse, time inverse, यहाँ पर क्या जाएगा, mole, little inverse, की power n, इसे को आगे solve करते हैं, student, तो क्या आएगा, mole, little inverse, time inverse, आजाएगा, mole, little inverse, की power, minus में, n, यह power जो पर जाएगी, किसमें बतल जाएगी, आप पास में, positive में थी, किसमें हो जाएगी, negative में, तो हमारे पास, जो k की जो unit आ रही है, overall निकल की, वो क्या हो जाएगी, mole, 1 minus n, liter, n minus 1, second inverse, जो हम time जो ले रहे हैं, second में ले सकते हैं, मैं यहाँ पर दिकराऊ हूं, time inverse, यह unit हो जाएगी, student, rate constant, यह हमारे पास में, वापिस देखते हैं, जो हमारे पास में, जो reactions की rate होगी, R जो होगी, उसकी unit क्या होगी, हमारे पास में, mole, liter inverse, time inverse, जो concentration जो होती है concentration की unit क्या होगी mole liter inverse और जो rate constant होगा k की unit हमारे पास में क्या होगी mole 1-n लिटर n-1 टाइम है inverse, thank you class